पहले कमेंट पढ़ो, फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे एक बच्चे ने लिखा है, procodrr भैया बहुत मज़ा आ रहा है आपसे सीखने में, फुल वेब डेव सिखा दो भैया, और इंटरव्यू का भी प्रेप आपसे सीखने को मिल रहा है। बस आप सबकी तरह कोर्स बेचना मत, यही आपको डिफरेंट बनाएगा। लॉट्स ऑफ लव भैया। तो आपका इस पे क्या कहना है? आप वीडियो को पॉज करो, कमेंट करके बताओ कि आप इस कमेंट के बारे में क्या सोचते हो। इस वीडियो में मैं आपसे अपने ओपिनियन शेयर करूंगा कि मैं पेड कोर्सेज़ के बारे में क्या सोचता हूँ, क्या पेड कोर्सेज़ खरीदने चाहिए, क्या पेड कोर्सेज़ बनाने चाहिए, और मेरा पेड कोर्स कब आएगा, तो वो सब कुछ मैं इस वीडियो में बताऊंगा। अगर आपने मेरी स्टोरी वाली वीडियो देखी है तो आपको पता होगा कि मैंने Web Development कैसे सीखा। अगर नहीं देखा है तो मैं एक बार बता देता हूँ। मैंने कोडिंग और Web Development सीखने का बहुत ज़्यादा ट्राई किया। मैंने कम से कम चार साल का टाइम अपना वेस्ट किया है केवल राइट रिसोर्स ढूंढने में, कोई रिसोर्स ही नहीं मिल रहा था। और अंत में मैंने कहाँ से शुरुआत किया Web Development सीखना? मुझे यूट्यूब पर एक ऐड आया था, एक पेड कोर्स का ऐड आया था। एंजेला यू नाम की एक टीचर हैं, आपने उनका नाम सुना होगा। अगर आपने नहीं सुना है तो आप बस यूट्यूब पे या गूगल पे सर्च कर लेना, आपको उनके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। जब मुझे वो ऐड दिखा यूट्यूब पर, तो जिस तरह से वो बोल रही थी, जिस तरह से वो कन्वे कर रही थी अपने बात को, जिस तरह से वो बोल रही थी कि हम Web Development में क्या-क्या सीखेंगे, कैसे कैसे सीखेंगे, मुझे बहुत ही अच्छा लगा। तो मैंने उनके लिंक पे, उन्होंने बोला अगर आपको एक कोर्स चाहिए तो इस लिंक पे क्लिक करके परचेज़ कर लो। तो मैंने जाके वो कोर्स परचेज़ कर लिया और वहाँ से फिर मेरा Web Development का जो जर्नी स्टार्ट हुआ तो सीधा जॉब लेने के बाद ही रुका, और रुका क्या, अभी तो चल ही रहा है, अभी तो मैं सीखने के बाद अब तो सिखा भी रहा हूँ। तो ये होता है एक राइट कोर्स राइट टाइम पे राइट स्टूडेंट तक पहुँचने का बेनिफिट। अगर वो ऐड मुझे यूट्यूब ने ना दिखाया होता तो आज शायद मैं आपके सामने इस तरह से जो मैं वीडियो बना के आपको Web Development सिखा रहा हूँ, मैं नहीं सिखा रहा होता, मैं गाय चरा रहा होता, क्योंकि मैं उस टाइम पे गाय ही चराता था। तो ये होता है अगर आपको राइट टाइम पे राइट कोर्स मिल जाता है। और मैंने केवल उन्हीं का कोर्स नहीं लिया, मैंने बहुत सारे क्रिएटर्स का, बहुत सारे इंस्ट्रक्टर का कोर्स लिया है। जैसे कि मैं सबका नाम आज गिनाऊंगा। कोल्ट स्टील का मैंने कोर्स लिया है, एक जॉन करके हैं उनका मैंने कोर्स लिया है, एक मैक्स मिलियन है उनका मैंने कोर्स लिया है, मैंने ज़ीरो टू मास्टरी का कोर्स लिया है। फिर अगर हम यहाँ पे आ जाएं अपने इंडिया में तो मैंने अक्षय सैनी का कोर्स लिया है। तो मैंने बहुत सारे पेड कोर्सेज से सीखा है और मैंने फ्री में भी यूट्यूब से बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं। अभी यूट्यूब के ऊपर मैंने पूरा का पूरा फ्रंट एंड ही पढ़ा दिया। अगर कोई भी बच्चा जो कि सीखना चाहता है और उसको बिल्कुल भी कोडिंग या Web Development नहीं आता है तो एकदम ज़ीरो से वो स्टार्ट करके एकदम जॉब रेडी बनाने तक का मैंने पढ़ा दिया है। वो उतना सीख के कोई भी जॉब ले सकता है एक फ्रंट एंड इंजीनियर की। तो इतना मैंने ऑलरेडी पढ़ा दिया है। आप में से जिसने भी इस कोर्स को फॉलो किया होगा आपको पता होगा ऑलरेडी कि किस डेप्थ में ये कोर्स पढ़ाया गया है। आप फ्री तो छोड़ो, आपको ऐसा किसी पेड कोर्स में भी नहीं मिलेगा। लेकिन फिर भी मेरे अकॉर्डिंग अभी इसमें बहुत सारी चीज़ें मिसिंग हैं जो कि इंप्रूव की जा सकती हैं। इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि मिसिंग है वो है लेक्चर वाइज क्वेश्चंस। आप जैसे जैसे लेक्चर्स पढ़ते हैं आपको क्वेश्चंस मिलने चाहिए ताकि आपने जो लेक्चर में टॉपिक पढ़ा है उसका आप क्वेश्चन सॉल्व करके प्रैक्टिस कर पाएँ।
तो ये एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मिसिंग है। दूसरा कि इसमें कई सारे बड़े प्रोजेक्ट और कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट्स मिसिंग हैं। अगर मैं कोई पेड कोर्स बनाऊंगा तो जाहिर सी बात है ये सारी चीज़ें उसमें कवर करूँगा, उसमें टॉपिक वाइज क्वेश्चंस रहेंगे, उसमें बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स रहेंगे। जैसे कि मैंने ऑलरेडी फ्री कोर्स बना दिया है, आप उसको एक्सेस कर पा रहे हैं, आपके पास इंटरनेट है, आपके पास लैपटॉप है। लेकिन आप सोचिए कि इंडिया में कितने बच्चों के पास लैपटॉप है, कितने बच्चों के पास फास्ट इंटरनेट है। आपको लगता होगा कि सबके पास है, आपको अपने आसपास दिखता होगा, लेकिन ये रियल इंडिया नहीं है। रियल इंडिया में बहुत सारे बच्चों के पास मोबाइल भी नहीं है और लैपटॉप तो दूर की बात है। तो मैं चाहता हूँ जिसके पास लैपटॉप नहीं भी है उस तक भी कोडिंग पहुँचाई जाए, वो भी एक प्रॉपर तरीके से web development सीख पाए, कोडिंग सीख पाए। अब उसके लिए मेरे पास आइडिया तो है कि वो कैसे सीख सकता है, उसके लिए हमें कुछ एप्लीकेशन बनानी होगी, ऐसा एप्लीकेशन जैसे कि जिसके अंदर वी एस कोड भी चले और हमारा डेव टूल्स भी चले। जो हमारा web development करते हैं ना, तो डेव टूल्स उसके अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो ऐसी हमें एप्लीकेशन बनानी पड़ेगी मोबाइल के लिए, ताकि कोई भी बच्चा जिसके पास केवल मोबाइल है वो भी अच्छे से web development सीख पाए। तो मैं मोबाइल के लिए भी कोर्स बनाना चाहता हूँ। तो अब ये आइडिया तो है मेरे पास, लेकिन उस पर काम करने का टाइम नहीं है। एक साल से वो आइडिया आइडिया ही है, एग्जीक्यूशन पर कोई काम नहीं चल रहा है, क्योंकि टाइम की कमी है। बहुत सारे काम रहते हैं, अपना ऑफिस का भी काम रहता है। आप ही सोचिए, अलग सर अगर केवल यूट्यूब पर ही आज तक पढ़ा रहे होते तो क्या आज तक वो इस स्केल पर बच्चों तक पहुंच पाते जिस स्केल पे आज पहुंच रहे हैं? उन्होंने पूरे एजुकेशन को डेमोक्रेटाइज कर दिया है। अब हर एक बच्चा बहुत ही अफोर्डेबल रेट में बहुत ही अच्छा सीख सकता है। तो मेरे अकॉर्डिंग पेड कोर्स बेचने में कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप जितना चार्ज कर रहे हैं उतनी की वैल्यू प्रोवाइड कर रहे हैं, अगर वो कोर्स में राइट इन्फॉर्मेशन है, राइट कंटेंट है, जिसको ज़रूरत है, अगर वो कोर्स उसको बेचा जाता है तो बहुत ही अच्छा है, इससे अच्छा और कुछ नहीं हो सकता है। तो बेचना बुरी बात नहीं है, अपने माइंडसेट से ये बात निकाल दीजिए। अगर जितने भी इंटरनेट प्रोवाइडर्स हैं जैसे कि एयरटेल, जियो, अगर वो नेट बेचना ही बंद कर दें तो आप कैसे ये वीडियो देख पाएंगे? आप बिजनेस को नेगेटिव सेंस में मत लीजिए। आप देख लीजिए जो भी अमीर कंट्रीज़ हैं उनमें क्या ऐसा है जो कि वो अमीर हैं, उनके अंदर बड़े बड़े बिजनेसेस हैं, बड़ी बड़ी कंपनीज़ हैं। तो इंडिया को भी अगर आगे लेके जाना है, अगर कुछ बड़ा बनाना है इंडिया को, तो इंडिया के अंदर भी बिजनेसेस क्रिएट करने पड़ेंगे। अब वो कैसे भी बिजनेस हो सकते हैं, हम अलग अलग फील्ड में बिजनेस क्रिएट करके इंडिया को आगे ले जा सकते हैं। तो आप सोच रहे होंगे कि मैं भी कोई कोर्स लॉन्च करने जा रहा हूँ, तो हाँ, जो हमारा कोर्स लॉन्च होने जा रहा है उसका नाम है, क्या नाम है, कोई कोर्स ही नहीं है अभी तो, कोई कोर्स ही नहीं बनाया है मैंने। तो अभी मैंने कोई पेड कोर्स नहीं बनाया, लेकिन फ्यूचर में आ सकता है। आप कमेंट करके बताइए आप किस चीज़ के ऊपर कोर्स देखना चाहते हैं, और आप अपना ओपिनियन भी शेयर करिए कि पेड कोर्स बेचना सही है कि नहीं, और सही है तो क्यों सही है, और नहीं सही है तो क्यों नहीं सही है। आप सभी के लिए कमेंट सेक्शन खुला है, जो भी आपके मन में हो वो शेयर कर सकते हैं। तो अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है तो कमेंट में पूछ सकते हैं। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।